Hello everyone, welcome to digi classroom. मैं हूं हीना, आपकी Reasoning फैकल्टी। आज हम एक बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन की बात करने वाले हैं Alphabet चैप्टर से रिलेटेड, जिसमें आपको क्वेश्चन में पूछा जाएगा पेयर्स फाइंड करना। ठीक है, तो यहाँ पर जो आप देख रहे हो कि मेरा जो टॉपिक का नाम है वो है PAIR FORMATION। आपको पेयर्स फाइंड करने होंगे। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है, बट कई बार जब आपके सामने एक क्वेश्चन आ जाता है तो आपको नहीं पता चलता कैसे सॉल्व करना है। तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको ये समझाने वाली हूँ। सिर्फ कुछ सेकंड्स में ही सॉल्व हो जाएगा अगर बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है, वरना एक मिनट से ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं लगने वाला है। तो ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले फिर से वही सेम बात जो मैं हमेशा बोलती हूँ, हमारी वीडियोस अगर आपको पसंद आ रही है, आपको अच्छा लग रहा है हमारा एफर्ट, तो हमारी वीडियोस को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और जितना हो सके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करने पर उन्हें बोलें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब बटन के साथ एक बेल का भी बटन है, उसको भी आप प्रेस करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारी अपलोड होगी हमारे चैनल पर तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, तो let's start. अब आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हो क्वेश्चन, ज़रा रीड करो। How many such pairs of letters are there in the word, ये वर्ड है जिसके आपको पेयर्स इसको फाइंड करके देने हैं। Each of which has as many letters between them in the word in both forward and backward direction as they have between in the English alphabetical series. इस क्वेश्चन को देने का सेम तरीका ये भी हो सकता है। क्या है वो तरीका? जैसे कि जो क्वेश्चन ये वाला जो ये दे रखा है, यहाँ पर इसने मेंशन करा in both forward and backward direction. Please ध्यान से समझिएगा जो मैं बात समझा रही हूँ, बहुत ही ईजी है, बहुत कम टाइम लेगा, बट कुछ कुछ बातें हैं जो नहीं पता होगी तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। जो फर्स्ट पॉइंट मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर रही हूँ वो क्या है कि यहाँ पर जो मैंने पहला क्वेश्चन दिया है उसको दो तरीके से दिया है। पहला तरीका उस सेम क्वेश्चन को देने का मेंशन किया हो कि जो आप पेयर्स फाइंड करोगे फॉरवर्ड डायरेक्शन मतलब from left to right forward direction में फाइंड करिए, और बैकवर्ड डायरेक्शन मतलब from right to left find करो। मेंशन है तो हम दोनों साइड से फाइंड करेंगे। बट अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं होता है कि कहाँ से फाइंड करना है पेयर्स को, लेफ्ट टू राइट, फॉरवर्ड या बैकवर्ड डायरेक्शन, तब भी दोनों साइड से फाइंड किया जाता है। तो पॉइंट नंबर वन है इस सिंपल क्वेश्चन का। क्लियर होगी बात?
ठीक है, मैं रिपीट कर रही हूँ, मैंने बोला अगर किसी भी क्वेश्चन के अंदर मेंशन है कि कहाँ से फाइंड करना है, सिर्फ इतना लिखा हो इन द फॉरवर्ड तो सिर्फ फॉरवर्ड फाइंड कर देंगे, सिर्फ इतना लिखा हो इन द बैकवर्ड तो सिर्फ बैकवर्ड मतलब राइट टू लेफ्ट से फाइंड कर देंगे। Mention in both forward and backward तो दोनों साइड से फाइंड करके इसको दे देंगे। बट क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है, कुछ भी मेंशन नहीं है, तब भी सेम ही बात है, हमें लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट उसको दोनों साइड से फाइंड करके देना होगा। अब कैसे फाइंड करना होगा, ध्यान दीजिए, जो वर्ड है उसको लिख लेते हैं। अब क्वेश्चन सॉल्व करने के ना दो तरीके होते हैं, इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका है कि बस लेटर से ही सॉल्व कर लो, दूसरा तरीका है इनके ऊपर इसकी प्लेस वैल्यू लिखो। प्लेस वैल्यू समझ रहे हो, मतलब ए फर्स्ट पोजीशन पर होता है, सी थर्ड पोजीशन पर होता है, जेड ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पर होता है, तो इनके ऊपर इनकी प्लेस वैल्यूज लिख के सॉल्व कर लो। बट उसके लिए प्लेस वैल्यूज आपको बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए, कभी गलती से भी एक के ऊपर प्लेस वैल्यू आपने गलत लिख दी, पूरा गलत हो जाएगा। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगी कि लेटर से ही सॉल्व करो, बट अगर किसी को लगता है कि मुझे लेटर से नहीं आएगा तो उसके लिए मैं नंबर्स भी लिख के करवाती हूँ, बट जो अभी मैं बता रही हूँ वो लेटर से ही बता रही हूँ। तो क्या करना है, जैसे फर्स्ट लेटर लिखा है बी, ठीक है, बस बी से आगे वाले लेटर्स आपको बोलने हैं और एक एक लेटर जैसे जैसे बोल रहे हो वैसे वैसे इस वर्ड के एक एक लेटर में आगे बढ़ना है। समझ में आएगी, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो बी, ठीक है, C D E F G H I J. अभी समझ में नहीं आएगा क्योंकि अभी कोई पेयर मुझे मिला नहीं, वेट करिए, बी को छोड़ते हैं, एक से पढ़ते हैं। A B C D E F G H, कोई भी नहीं मिला। R S T U V W X, कोई भी नहीं मिला। जी एच आई, अब समझ में आया, मतलब जब आप उस लेटर से आगे बढ़ रहे हो, मतलब आप तो लेटर्स अल्फाबेटिकल सीरीज बोलोगे पूरी, मतलब आप अल्फाबेट्स बोल रहे हो, ठीक है, बट जैसे जैसे एक एक लेटर में बढ़ोगे वैसे वैसे इस वर्ड के भी लेटर में बढ़ना है, वो सेम आना चाहिए। जैसे कि यहाँ आया जी आया, जी के बाद देखो जी के बाद क्या होता है, एच होता है, और एच के बाद होता है आई। इस लाइन का मतलब क्या है, between them in the English alphabetical series, मतलब जितने दो लेटर्स के बीच में नंबर ऑफ लेटर्स होते हैं उतने ही लेटर्स, नंबर ऑफ लेटर्स यहाँ पर आने चाहिए, लेटर मैच नहीं करना चाहिए, नंबर ऑफ लेटर मैच करना चाहिए। तो जी एच आई, जी और आई के बीच में कितना लेटर है, एक, और यहाँ पर भी कितना लेटर है, एक। लेटर नहीं वो करता है, नंबर ऑफ लेटर मैच करने चाहिए, ठीक है। तो वन, तो इतना ज़्यादा यहाँ टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, बस मैं समझाने के लिए बता रही हूँ। आप बस यहीं पर देखेंगे तो जी एच आई, तो ये हो गया मेरा एक पेयर। अभी मैं कहाँ से फाइंड कर रही हूँ भाई, लेफ्ट टू राइट फाइंड कर रही हूँ, क्लियर, ओके।
अपना जैसे कि आपको जी से आई एक पेयर मिल गया, आप यहाँ रुक नहीं जाइए, रुकना नहीं है इसको, जब तक इसका वर्ड खत्म नहीं होता ना, लास्ट लेटर नहीं आता उस वर्ड का, तब तक कंटिन्यू रखना है। मतलब G H I J K L नहीं मैच किया कोई और, अब छोड़ेंगे। अब A B C D E, ठीक है, I J K L N O P E F. तो अभी तक जो हमें लेफ्ट टू राइट पेयर्स मिले हैं वो सिर्फ एक ही पेयर मिला है। कितना मिला है? सिर्फ एक। अब हम राइट टू लेफ्ट फाइंड करते हैं। राइट टू लेफ्ट मतलब इधर से जाना है, तो डी ई, समझ रहे हो? अल्फाबेटिकल सीरीज में डी और ई, नंबर ऑफ लेटर्स जीरो, वैसा ही यहाँ पर है, बट इतना ध्यान नहीं देना आपको, बस ऐसे बोलते रहना है और जैसे ही वो मैच करे जो आप बोल रहे हो वो पेयर हो जाता है। अब ई डी को ई मिलने से डी को छोड़ना नहीं है, सेम इसको इधर तक खत्म करेंगे, ठीक है। तो D E F G H I J K L छोड़ देते हैं, E F G H I J K L नहीं मिला, N O P Q R एक और मिला। समझ आ रही है बात आपको? जैसे जैसे बोल रहे हैं वैसे मिल रहा है। N O P Q R, और वैसे भी अगर आप देखना चाहें N O P Q R, N और आर के बीच में नंबर ऑफ लेटर्स थ्री होते हैं और यहाँ पर भी नंबर ऑफ लेटर्स थ्री ही हैं। अब एन को आर मिला, इसका मतलब मैं रुक नहीं जाऊंगी, आर एस टी मतलब N O P Q R S T, ठीक है, इस तरीके से खत्म करना है। Okay, I J K L M N A B C D E G H I J R S T and A और बी। क्लियर हुआ? तो राइट टू लेफ्ट जो हमारे पेयर्स हैं वो हैं तीन। तो अब क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है, मतलब अगर आप यहाँ वाले पर इसको देखते हो सेम ही बात है, तो दोनों में पूछा है तो आंसर इज फोर। यहाँ कुछ भी मेंशन नहीं है तब भी दोनों से फाइंड करके आंसर फोर। अगर इस क्वेश्चन में मेंशन किया होता कि सिर्फ फॉरवर्ड ही बताओ तो आंसर इज वन। अगर इस क्वेश्चन में मेंशन किया होता सिर्फ बैकवर्ड डायरेक्शन के पेयर्स बताओ तो आंसर कितना आता, थ्री आता। समझ आ रही है बात? देखो कितना इजी है, फ्री का नंबर है ये, आपको एसएससी, बैंकिंग, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मिल जाता है और बिल्कुल छोड़ना मत अगर मिल जाए तो। ओके, एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम। करो भाई, वीडियो पॉज करेंगे और खुद ट्राई करेंगे। जिनको अभी नहीं समझ में आया वो फिर से यहाँ पर देखें, मैं उनको समझाऊंगी। How many such pairs of letters are there in the meaningful word sophisticated, sophisticated, each of which has as many letters between in the word as in the alphabet, English alphabet. फिर से कुछ भी मेंशन नहीं है, इसका मतलब ये क्वेश्चन में कहना चाह रहा है कि लेफ्ट टू राइट भी फाइंड करना है और राइट टू लेफ्ट भी फाइंड करना है, तो जो भी टोटल फाइंड करके आएगा वो आपका आंसर होगा।
ठीक है। अब, अब मैं एक और चीज़ बता दूँ, सेम क्वेश्चन है, मैं आपको एक और चीज़ बताती हूँ। चलो पहले हम सॉल्व ही कर लेते हैं क्योंकि कुछ लोगों ने वीडियो पॉज कर दिया होगा, तब तक आंसर हम फाइंड कर लेते हैं। फिर इस क्वेश्चन के बाद एक और बात बताती हूँ मैं आपको, इंपॉर्टेंट बात है। तो सबसे पहले हम लेफ्ट टू राइट फाइंड कर रहे हैं, लेफ्ट टू राइट, तो S T U V W X Y Z, यहीं पर मुझे बताना पड़ेगा कि दूसरी बात, पहली बात तो बता दी क्वेश्चन में मेंशन है या नहीं है। अ, अगर क्वेश्चन में मेंशन है तो उसी साइड से फाइंड करना, अगर कुछ भी मेंशन नहीं होता तो बोथ साइड से आपको फाइंड करना होता है। Point number one clear. Point number two जो मेरा है कि जब भी पेयर्स फाइंड करते हैं ना तो जेड पे हमारी अल्फाबेटिकल सीरीज जो है, Alphabet जो है हमारे ख़त्म हो जाते हैं। तो जब आप पेयर्स फाइंड कर रहे हो ना तो जेड के बाद आप ए बोल के पेयर्स काउंट नहीं करेंगे, जेड पे ख़त्म हो जाता है, चाहे वो उस वर्ड के किसी भी लेटर पे जाके जेड आ जाए। जैसे कि यहाँ पर आया S T U V W X Y Z, अब मैं आगे नहीं बोलूंगी ए बी सी डी, गलत, ठीक है। एस से यहाँ तक जेड खत्म, उस लेटर को ही छोड़ना पड़ेगा। O P one pair, O P Q R S, O से एस एक और पेयर, समझ आ रहा है? इसलिए मैंने बोला था छोड़ना नहीं है ओ को जब तक एंड नहीं आता वर्ड का या फिर जेड नहीं आता, ठीक है। O P Q R S T, एक और मिल गया भाई, लो O P Q R S T U V W X Y Z, और नहीं मिला। आगे बढ़ते हैं, P Q R S, P से एस, टी, पी से T, U V W X Y Z, H I एक और, J K L M N O P Q, I J K L M N O P Q, S T एक और, S T U V W X Y Z, T U V W X Y Z, I J K L M N, C D E F G A B C D एक और, T U V E F. तो अब total number of pairs count कर लेते हैं, one two three four five six seven and eight. तो लेफ्ट टू राइट जो हमारे पेयर्स आए वो कितने आए भाई, एट आए। समझ आ रहा है? ठीक है। अब सेम हमें राइट टू लेफ्ट फाइंड करना होगा, तो राइट टू लेफ्ट फाइंड करते हैं।
ये आया, ठीक है, okay. D E O D E S F G H I, O एक और मिल गया। J K L M N O, एक और मिल गया डी से। तभी मैंने बोला वर्ड खत्म ना हो तब तक नहीं छोड़ना है, या जेड आ जाए तब तक नहीं छोड़ना है पी, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट चलेंगे E F G H I J K L M N O, लो जी एक और मिल गया। टी यू सॉरी ओ के साथ पी, ठीक है, T U V E sorry two T U V W X Y Z, खत्म करना है, ठीक है। ए बी सी स्टार्ट नहीं कर देना। A B C D E F G H I J, okay, A B C D E F G H I J C D E F G H, okay मिला। I J K I J K L M N O, I से ओ मिला। P T U V W X Y Z S T U V W X I J K L M H I J K P Q R O P. तो total number of pairs one two three four five six and seven. तो हमारा राइट टू लेफ्ट कितने पेयर्स आए? सेवन। तो अगर क्वेश्चन में मेंशन होता फॉरवर्ड डायरेक्शन में फाइंड करो तो एट आता, बैकवर्ड में फाइंड करो तो सेवन आता। कुछ भी मेंशन नहीं है या दोनों ही तरीके से मेंशन होता तो आंसर आ जाता फिफ्टीन। तो अभी इस क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है तो हम मान के चलेंगे दोनों साइड से पूछ रहा है, तो आंसर इसका आ जाएगा फिफ्टीन। यहाँ तक सबको समझ आया? अरे हाँ या ना? तो अभी तक हमें सब आ, सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। क्वेश्चन सॉल्व करना इजी है, बट दो बातें ध्यान देनी है। पहली बात, क्वेश्चन में जहां से मेंशन हो वहीं वाला आंसर दो, नहीं मेंशन हो तो दोनों साइड से आंसर दो, और जेड के बाद ए काउंट नहीं करना है आपको, ठीक है, ओके। अब एक चीज़ मैं आपको बता रही थी कि कुछ लोगों को लेटर से करना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होता है, वो पसंद करते हैं नंबर्स लिख के, तो उनके लिए भी मैं एक बार बता देती हूँ। तो वो वो अगर वैसे कंफर्टेबल हूँ तो वो वैसे कर लें, बट मैं ये मानती हूँ कि कभी कभी लेटर अगर हमने गलत लिख दिया तो समझ लो आप पूरा ही गलत हो जाएगा, इतना सिंपल क्वेश्चन क्यों गलत करना। तो फिर भी मैं बता रही हूँ, सबसे पहले लिखनी है इन पे नंबरिंग, याद होनी चाहिए, ठीक है। नहीं याद हो तो कृपया करके ये वाला तरीका मत अपनाएं, ये उनके लिए जिनको बहुत अच्छे से याद है। तो अब यही करना है, अब नंबर्स बोलने हैं, जैसे two three four five six seven eight nine ten, one two three four five six seven eight, eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four, seven eight nine, ठीक है, ten eleven twelve, one two three four five, nine ten eleven twelve, fourteen fifteen sixteen, five six four five, six seven eight nine ten eleven twelve, five six seven eight nine ten eleven twelve, fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, nineteen twenty nine ten eleven twelve thirteen fourteen one two three four five seven eight nine ten eighteen nineteen twenty one two. समझ आ रहा है? सेम आंसर आएगा। यहाँ पे भी वही बात है, ट्वेंटी सिक्स के बाद आपको फिर से वन नहीं बोलना है, ठीक है। ट्वेंटी सेवन तो ऑब्वियसली नहीं बोलना है, ट्वेंटी सिक्स ही लेटर्स होते हैं तो वन नहीं बोलना है, और बाकी वही चीज़ क्वेश्चन में किस तरीके से दिया है। ओके, मेरा लास्ट क्वेश्चन है, बट इसमें ना एक थोड़ा सा अलग चीज़ है, तो इसलिए मैं ये क्वेश्चन दे रही हूँ। वैसे तो ये आपका होमवर्क है, ठीक है, आप सक्सेसफुली का मुझे नंबर ऑफ पेयर्स फाइंड करके बताओगे, बट यहाँ पर एक बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, क्वेश्चन को एक बार रीड करो। बोलता है how many such pairs of letters are there in the word each of which has has as many letters between them in the word as in the English alphabet in the same order. समझना, कभी कभी ना क्वेश्चन में लास्ट में लिखा होता है in the same order. In the same order का मतलब है इंग्लिश अल्फाबेटिकल सीरीज वाले ऑर्डर में, मतलब लेफ्ट टू राइट में ही फाइंड करना है। समझना, यहाँ पर थोड़ा सा अलग हो गया, तो यहाँ पर मेंशन है इन द सेम ऑर्डर से, आप ये मत सोचिएगा मेंशन नहीं है, चलो भाई लेफ्ट टू राइट भी बता दो, राइट टू लेफ्ट भी बता दो, नो। इस क्वेश्चन में इन द सेम ऑर्डर मतलब इंग्लिश अल्फाबेटिकली बेटिकल के ऑर्डर में आपको पेयर्स फाइंड करने हैं, means left to right, means one to twenty six के ऑर्डर में आपको पेयर्स फाइंड करके देने हैं। तो सक्सेसफुली के पेयर्स आप फाइंड करो और मुझे कमेंट करो, मैं आपको बताऊंगी सही या गलत। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको बताऊंगी कि इसका क्या आंसर है। ओके गाइज, थैंक यू। बहुत ही सिंपल था, बस कुछ दो तीन बातें हैं जो आपको समझनी है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जो होमवर्क दिया है कमेंट ज़रूर करिएगा, ना हो तो नॉट डन लिखिएगा, हो जाए तो आंसर लिखना, ठीक है, क्योंकि इसमें आप बता सकते हो कितने नंबर ऑफ पेयर्स हैं। कोई डाउट रह गया हो तो भी कमेंट कर सकते हो, उसमें भी आपको आपका आंसर मिल जाएगा। और कुछ सजेशन देना हो आपको हमारे चैनल के लिए तो वो भी आप देख सकते हो। बाकी खुश रहिए, हेल्दी रहिए और घर पर रहिए। Thank you so much guys.